अभी आप मेरे साथ यहाँ पर देख पा रहे हैं योग आयोग के चेयरमैन हैं जिन्हें कैबिनेट मंत्री का दर्जा भी प्राप्त है। माननीय, हम आपका नाम जानना चाहेंगे।
वेद प्रकाश शर्मा।
जो भी आसन अभी हम कर रहे हैं वो प्रोटोकॉल के तहत जो भारत सरकार ने निर्धारित की है उसके अंतर्गत हम वो आसन कर रहे हैं।
हम सबको लगा है।
जबलपुर में 21 जून को राष्ट्रीय स्तर पर योग दिवस मनाया जा रहा है और उस योग दिवस को मनाने के लिए जो है हमारे उपराष्ट्रपति जो हैं jagdeep dhankad, राज्यपाल मंगूभाई पटेल और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के साथ उनके अंतर अन्य जो मंत्रीगण हैं, मंत्रिमंडल है, वो जबलपुर में यहाँ पर आने वाले हैं। और चूँकि मैं आपको बता दूं कि आज 20 जून है, आज 20 जून का दिन है, इसलिए जो है यहाँ पर राष्ट्र उपराष्ट्रपति जो है jagdeep dhankad वो यहाँ पर लगभग शाम सात बजे के बाद जबलपुर पहुँच जाएंगे और उनकी जो है अगुवाई जो है मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान करने वाले हैं। उसके लिए यहाँ पर तमाम व्यवस्थाएं की गई हैं। चूँकि ये जो उपराष्ट्रपति जी का जो यहाँ पर जबलपुर में दौरा है ये दो दिवसीय दौरा है, इसलिए वो यहाँ पर कुछ समय के लिए रुकेंगे भी, विश्राम भी करेंगे। लेकिन सबसे पहले अभी सात बजे के बाद, शाम सात बजे के बाद वो गौरी घाट में मां नर्मदा की आरती में शामिल होंगे। उसके बाद 21 जून की सुबह ठीक 6 बजे वो गैरिसन ग्राउंड में, जहां पर अभी द लुक की टीम उपस्थित है, यहां पर हम मौजूद हैं, लगभग 6 बजे के आसपास यहां पर जो है वो योग दिवस को मनाने के लिए और सारे शहरवासी और तमाम देशवासियों को योग करने के लिए निर्देश देंगे। चूँकि ये एक राष्ट्रीय स्तर पर जबलपुर में योग दिवस मनाया जा रहा है, इसलिए ये यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान रखता है। और चूँकि यहाँ पर राष्ट्रपति भी आ रहे हैं तो इसके लिए यहाँ पर जो है तमाम व्यवस्थाएँ की गई हैं। आप मेरे पीछे यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि ये जो, जो, जो एरिया आप देख पा रहे हैं, ये जिस तरीके से यहाँ पर ये बैरिकेड्स लगाए गए हैं, इसके पीछे का कारण है चूंकि यहाँ पर गैरे, ये गैरिसन ग्राउंड है, ये काफ़ी बड़ा है और यहाँ पर क्षमता भी अच्छी लोगों की है जो लोग यहाँ पर आएंगे सुबह। और उपराष्ट्रपति के निर्देशों पर यहाँ पर जो है लगभग आपको बता दें कि डेढ़ लाख लोग, जी हाँ, डेढ़ लाख के आसपास की जो है जनता यहाँ पर आएगी और वो यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर दरी या फट्टी बिछा करके जो योग का आसन है वो यहाँ पर करेंगे। आप मेरे पीछे यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर जो है ये मंच बनाया गया है जिस पर, जिस पर जो है यहाँ पर आएंगे उपराष्ट्रपति, यहाँ पर पहुँचेंगे, उपस्थित रहेंगे और साथ ही यहाँ से जो है मंच का संचालन भी करेंगे। यहाँ पर हमारे सभी मंत्रीगण भी मौजूद रहेंगे। और अभी यहाँ पर थोड़ी आप देख पा रहे हैं किस प्रकार से चहल पहल है। और भी जो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि अच्छा खास बात यहाँ पर यह भी है कि यहाँ पर अभी कुछ ही समय पहले प्रियंका गांधी भी आई थी जबलपुर और हमारे जो है यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भी जबलपुर में ऐसा आगमन होने वाला ऐसा बताया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ भी इससे समझ में आती है कि जबलपुर भी एक बड़े महानगर के रूप में तब्दील होता जा रहा है और यहाँ पर जो है विधानसभा चुनाव को ही लेकर के ही सही, लेकिन बड़े-बड़े नेता हैं और जो बड़े दिग्गज लोग हैं वो जबलपुर की ओर बढ़ रहे हैं। अभी आप मेरे साथ यहाँ पर देख पा रहे हैं योग आयोग के चेयरमैन हैं जिन्हें कैबिनेट मंत्री का दर्जा भी प्राप्त है।
माननीय, हम आपका नाम जानना चाहेंगे।
वेद प्रकाश शर्मा।
अच्छा, यहाँ पर आप देख रहे हैं योग की जो है महत्वता को दर्शाया जा रहा है, यहाँ पर उपराष्ट्रपति भी आने वाले हैं, तो इससे क्या जनता को जो है प्रेरणा मिलने वाली है, क्या योग का महत्व है?
कल तो योग महोत्सव होने वाला है, पूरी दुनिया के 80 देश और इससे भी ज़्यादा देश एक साथ योग करेंगे, तो ये भारत के लिए बहुत गौरव की बात है। जैसा आप जानते हैं कि योग जो है भारतीय प्राचीन जो हमारी विरासत है, सांस्कृतिक विरासत, उसका एक अभिन्न अंग है। तो उसको भारतीय तो अपना ही रहे हैं, लेकिन पूरा विश्व अपना रहा है और पूरे विश्व में माननीय प्रधानमंत्री जी के पुरुषार्थ से, उनके अथक प्रयासों से पूरी दुनिया ने इसको स्वीकार किया है और इक्कीस तारीख को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जा रहा है।
अच्छा, तो इसके लिए यहाँ पर तमाम व्यवस्थाएं भी की गई हैं और आप भी चूंकि योग, योग के बारे में काफ़ी सारी जा, जो है जानकारी इकट्ठा करते हैं और जानते हैं, जानकार हैं, तो कुछ ऐसा संदेश देना चाहेंगे वीडियो के माध्यम से?
बस मैं कहना चाहता हूँ कि हर घर में हर व्यक्ति योग करे। घर घर योग, मध्य प्रदेश योग आयोग का नारा है, घर घर योग, जन जन योग, सब करें योग, सब रहें निरोग।
मतलब आप योग करेंगे तो आप निरोग रहेंगे। कितना अच्छा जो है इन्होंने यहाँ पर नारा दिया है और इसके बारे में हमको बताया है। अभी वीडियो में आप और भी चीज़ें जो है आगे देखने वाले हैं, तब तक जुड़े रहें द लुक न्यूज़ चैनल से। तो अभी आप मेरे साथ में देख पा रहे हैं यहाँ पर हमारे साथ योगा टीचर हैं और जो यहाँ पर स्टूडेंट हैं उनके काफ़ी मात्रा में हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया था 21 जून को योग दिवस के अवसर पर जो यहाँ पर यही युवा जो आप देख पा रहे हैं अभी वीडियो के माध्यम से, ये लाइव प्रदर्शन करेंगे और यही जो है यहाँ पर आकर के इनको देख करके सारी जनता जो है योग करेगी। क्या तैयारियाँ हैं यहाँ पर योग?
आ, सर जैसा कि आप देख रहे हैं चारों तरफ काफ़ी उत्साह का माहौल है, क्योंकि संस्कारधानी को पहली बार इतने बड़े आयोजन का मौका मिला है और हम लोग काफ़ी उत्साहित हैं इस कार्यक्रम को लेके। और जैसा कि देख रहे हैं सभी हमारी जो टीम है लगातार एक हफ्ते से प्रयास कर रही है, मेहनत कर रही है और लगातार हम अच्छे से अच्छा कोशिश कर रहे हैं कि लोग लोगों को स्वास्थ्य के लिए हम जागरूक कर पाएँ, अच्छे से वो योग करें और हमारे भारत देश का नाम पूरे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फैलाएं।
जी भाई साहब, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम है आशीष रैकवार, मैं सह सचिव जिला योगासना स्पोर्ट्स एसोसिएशन से।
तो आप कब से यहाँ पर जो है योगा की फील्ड में हैं?
सर मैं को लगभग 2006 से हो गया हूँ, मैं 6 से योगा की फील्ड में हूँ। लगभग हमारे काफ़ी बच्चे नेशनल इंटरनेशनल लेवल पर परफॉर्मेंस कर रहे हैं जबलपुर के, और काफ़ी लहर जबलपुर में तो देख ही रहे हैं आप।
तो अभी यहाँ पर अपने कितनी मात्रा में जो संख्या में स्टूडेंट हैं आपके अभी यहाँ?
लगभग लगभग सौ से डेढ़ सौ की मात्रा में यहाँ पे अभी हमारे स्टूडेंट्स हैं और कल काफ़ी मात्रा में यहाँ पे लोग जुटेंगे, लगभग आठ से दस हज़ार की मात्रा में यहाँ पे लोग इकट्ठे होंगे और पूरे जबलपुर में लगभग डेढ़ लाख लोग योग कर रहे हैं।
तो आपकी क्या तैयारियां हैं यहाँ पर, आप भी क्योंकि योगा यहाँ पर करेंगे आकर, क्या आपने तैयारियां की हैं, कुछ विशेष योगा है क्या किसी प्रकार से?
जी, यहाँ पे बहुत बेसिक और सबके हिसाब का योगा है, एकदम कॉमन योगा है, पर उसको भी पूरे कंसंट्रेशन के साथ करना बहुत ज़रूरी है। वो आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है और पूरे कंसंट्रेशन से करेंगे तो आपका कंसंट्रेशन भी बढ़ेगा। जो आप मेडिटेशन करते हैं उससे कंसंट्रेशन और स्ट्रेंथ आपकी बॉडी में बढ़ती है, तो वही हम कोशिश कर रहे हैं।
अच्छा, आप आपने देखा कि आप योगा करते हैं तो आप इससे आपकी फ्लेक्सिबिलिटी भी बढ़ती है। अच्छी रहती है।
जी बिल्कुल, हम लोग की बॉडी जो होती है लचीलापन आता है उसमें और आज हमारे लिए बहुत गर्व का विषय है कि हमारे यहाँ उपराष्ट्रपति जी आ रहे हैं और yoga होगा, बहुत ऊँचे लेवल पे होगा, अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस मनाया जा रहा है।
तो आप यहाँ पर देख रहे हैं मेरे साथ में और भी कई स्टूडेंट हैं जिससे हम बात करेंगे। अच्छा, आपको जबलपुर को जो है एक रिप्रेजेंट करने का मौका मिल रहा है अच्छे तरीके से, और क्योंकि यहाँ पर उपराष्ट्रपति भी आपको देखेंगे आकर के, तो इस पर आपका क्या कहना है कि क्या प्रतिक्रिया है, कैसा आपको लग रहा है?
सर, हम लोग की बहुत ज़्यादा तैयारियां चल रही हैं, दो चार दिन से हम लोग सब प्रैक्टिस में लगे हुए हैं और हम लोग को बहुत गर्व का गर्व महसूस हो रहा है कि हमें vice president के सामने मौका मिल रहा है जबलपुर को रिप्रेजेंट करने का।
हमने यहाँ पर देखा कि हमने यहाँ पर जो छात्र हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनसे बात करी। यहाँ पर इनके टीचर ने भी हमको काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में जानकारी दी है और आगे की वीडियो में आप कल देख पाएंगे कि यहाँ पर जो जब उपराष्ट्रपति jagdeep dhankad यहाँ पर आएंगे और उनके साथ में ये सभी बच्चे मिलकर के और सारे देशवासी मिलकर के जो है लाइव yoga करेंगे। तब तक मुझे मुझे दें इजाज़त। नमस्कार, मैं हूँ अनिमेश मिश्रा और आप देख रहे हैं द लुक न्यूज़ चैनल।